तो वेल हम लोग अब aquatic animals में adaptation की जब बात करते हैं तो well these animals have fins or limbs to swim in water इन animals के पास fins या limbs होते हैं पानी में तैरने के लिए fins, fishes में, flipper of turtles and webbed feet of swan help them to swim मचलियों के fins होते हैं या turtle के flippers होते हैं ये जो देख रहे हैं आप या फिर जो जालिदार जो पैर होते हैं swan के तो वो सब उनके तैरने में help करते हैं उनके body का शेप वो भी special होता है जो कि उनको तैरने में मदद करता है अब जादातर जो होते हैं या aquatic animals वो अपने गिल्स के थूरू सांस लेते हैं जैसे कि मचलियां, क्रैब वगेरा दूशे तरफ whales and dolphins breathe through lungs whales और dolphins जो हैं वो अपने lungs से सांस लेते हैं यही वज़ा है कि whale और dolphin को बार बार water के surface ते उपर आना पड़ता है फिर adaptations in amphibians की अगर बात करें तो these animals have moist skin to breathe in water इन animals की moist skin होती है नमी वाली skin होती है पानी में सांस लेने के लिए इनके पास फेफरा भी होता है जमीन पर सांस लेने के लिए इनके जालीदार पैर होते हैं पानी में तैरने के लिए amphibians like frogs have strong back legs than front legs to hop amphibians जो होते हैं मेढक की तरह तो उनका back leg जो हो काफी strong होता है front leg की तुलना में कूदने के लिए तो यह जो है which help them to move on land जो कि उनको जमीन पर move करने में help करता है तो amphibian में क्या-क्या adaptation मिला आपको सांस लेने के लिए पानी के अंदर सांस लेने के लिए moist skin जमीन पर सांस लेने के लिए lungs साथ-साथ इनका जालीदार पैर जो कि तैरने में help करता है फिर frog जैसे जो amphibians होते हैं इनका जो back leg होता है वो ज्यादा मजबूत होता है front leg की तुलना में तो यह कूद सकते हैं बढ़ियां से और यह जो है इनको जमीन पर move करने में help करता है इस तरीके से अब arboreal animals में adaptations को भी देख लो तो animals जैसे की monkeys, gibbons और koala bear they have strong arms and legs इनके काफी मजबूत arms और legs होते हैं to climb up and down a tree and for holding its branches पेर के उपर नीचे चड़ने के लिए और इसके branches को पकरने के लिए they also have sharp claws and broad hip girdles that provide them support while climbing उनके जो हैं काफी sharp claws होते हैं इनके पंजे भी काफी तेज होते हैं और साथ-साथ इनके जो hip girdles जो होते हैं hip मतलब कमर का area ये काफी चौरा होता है तो वो जो है पेर पर चड़ते वक्त इनको support देता है फिर aerial animals में adaptations की अगर बात करें तो these animals have wings to fly इन animals के पास जो है उड़ने के लिए पंक होते हैं their bones are hollow इनकी हड़िया जो है वो खोकली होती है that make their bodies light जो कि उनके bodies को हलका बनाती है they have boat shaped bodies that help them to cut through the air easily उनका boat के shape का body होता है जो कि उनको हवा में easily जो है cut करने में help करता है adaptation क्या हुआ उड़ने के लिए पंक, खोकली हड़िया जो कि उनके bodies को light बनाती है और साथी साथ body shape, body का shape जो होता है वो boat के जैसा होता है जिसे को हवा को easily काट सकते है अब आगे जो हम लोग बात कर सकते हैं इनके adaptations से related further लेकिन adaptations in behavior और adaptation for protection इनके बारे में हम लोग next lesson में बात करते हैं ठीक है भीलते हैं तब अगले lesson के साथ bye bye